Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Shraddha. आज की इस वीडियो में मैं एक eye makeup शेयर करने वाली हूँ। सो neon eye makeup मैं शेयर करने वाली हूँ जो आप किसी भी पार्टी वेयर के लिए कंफर्टेबली वेयर कर सकते हैं, क्योंकि जो हम neon eye makeup जो हम देखते हैं बहुत सारे ट्यूटोरियल्स में, वो काफ़ी दिखने में काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं, but at the same time जब हम उन्हें खुद पे ट्राई करना होता है तो वो हमें उतना कंफर्टेबल नहीं लगता है। ऐसा लगता है थोड़ा ओवर हो गया है, कुछ ज़्यादा ही ब्राइट है वगैरह वगैरह, ऐसे थॉट्स मन में आते हैं। सो, मैंने थोड़ा सा सिंपल सा neon eye makeup आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ, जो आप कहीं पार्टीज़ में या कॉलेज में जो कुछ गेट टुगेदर वगैरह में आप आसानी से इसे कैरी कर सकते हैं, कंफर्टेबली कैरी कर सकते हैं। सो, मैंने आँखों की बेस को रेडी कर लिया है, प्राइम कर लिया है, मॉइस्चराइज़ कर लिया है, Concealer अप्लाई कर लिया है, सेट कर लिया है। सबसे पहले मैं सबसे पहले ये शेड मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ अपनी क्रीज लाइन पे। सो ब्यूटीफुल सा कोरल सा शेड है ये। एंड ये जो पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ वो है Makeup Revolution का Salvation Palette, जिसमें कुछ छः से सात शेड्स हैं, neon शेड्स हैं एंड कुछ जो है नॉर्मल मैट शेड्स हैं। सो क्रीज लाइन पे आपको एक शेड ब्लेंड करनी है, चाहे आप कैसा भी eye makeup करें, क्रीज लाइन पे अच्छे से ब्लेंडिंग होनी चाहिए एंड सॉफ्ट होनी चाहिए जो भी कलर आप ले रहे हैं। Then मैंने ये लिया है ब्लू शेड, जो कि बहुत ज़्यादा neon शेड नहीं है बट नॉर्मल से थोड़ा सा ब्राइट है। सो, इसे मैंने ले लिया है और मैं इसे आउटर कॉर्नर पे प्रेस कर रही हूँ। एंड जो आई शेडो पफ इसमें प्रोवाइडेड है इस पैलेट में, मैं उसी से ही अप्लाई कर रही हूँ। एंड हल्का सा मैंने नीचे भी अप्लाई किया है लोअर लैश लाइन पे, बिल्कुल उसके बराबर में पैरेलल में मैंने अप्लाई किया है। Then मैंने लिया है ये पिंक शेड एंड ये भी थोड़ा सा नियॉनी शेड है। इस पैलेट में जो neon शेड्स हैं वो बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है, सो आप कंफर्टेबली उन्हें कैरी कर सकते हैं एंड uh, किसी फंक्शन में या फिर कॉलेज के फंक्शन में तो आप डेफिनेटली कैरी कर सकते हैं। Then मैंने थर्ड शेड लिया है ये ग्रीन शेड, जो कि काफ़ी ब्राइट है एंड इसे मैं ले रही हूँ अपने थर्ड स्टेप में। सो, जो शेड्स मैं नेक्स्ट ऐड करते जा रही हूँ उन्हें पहले वाले शेड से हल्का सा मैं मैच भी कर रही हूँ, हल्का सा वहाँ पे मिक्स भी कर रही हूँ ताकि बहुत ज़्यादा गैप ना दिखाई दे दो शेड्स के बीच में। उसके बाद लास्ट मैंने ये लिया है इनर कॉर्नर के लिए ये येलो वाला शेड, और ये जो तीनों चारों शेड्स जो मैंने लिए हैं उसे मैं नीचे लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई करती जाऊंगी, बिल्कुल पैरेलल में। जस्ट लाइक पिंक के नीचे मैं पिंक शेड अप्लाई करूँगी, ग्रीन के नीचे लोअर लैश लाइन पे मैं ग्रीन शेड अप्लाई करूँगी। तो इस तरह से मैंने पैरेलल में अप्लाई कर लिया है। एंड मैंने अब लिया है लिक्विड लाइनर। सो मैं काफ़ी लॉन्ग विंग बना रही हूँ because अगर आपके आउटर कॉर्नर पे ज़्यादा कलर लग जाता है तो आप इस तरह से उसे लॉन्ग आईलाइनर बनाकर उसे कवर कर सकते हैं, अपना जो हाईलाइट है वो कहीं और डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं। सो लोअर वाटर लाइन पे मैंने ग्रीन पेंसिल यूज़ की है, ग्रीन काजल लगाया था एंड then मैंने लगा लिया है mascara. लोअर लैशेस पे भी मैं mascara अप्लाई कर रही हूँ। So this is my final look for this eye. अपनी दूसरी आंखों पे मैं, दूसरी आँख पे मैं दूसरा neon makeup आपको दिखाऊंगी। सो, इस लुक के लिए मैंने अपने आईब्रोज़ को ऊपर की ओर brush अप कर दिया है, जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल है। एंड uh, आप देख सकते हैं काफ़ी नॉर्मल सा लुक है। नॉर्मल इन द सेंस आप वेस्टर्न वियर में ये लुक कैरी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है एंड काफ़ी कंफर्टेबल है। सो, दूसरी आंखों आँख पे भी मैंने सेम अच्छे से प्रिपेयर कर लिया है Concealer वगैरह लगा करके। एंड uh, मैं ये पिंक शेड ले रही हूँ अपनी क्रीज लाइन के लिए। एंड इस साइड पे मैंने आईब्रोज़ को नॉर्मल ब्रशिंग की है, बिल्कुल नॉर्मल रखा है, बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक करने की कोशिश नहीं की है because मैं ये eye makeup ही थोड़ा सा ड्रामेटिक करने वाली हूँ। सो, मैं ले रही हूँ एक वाइट पेंसिल। जब मैं ये शूट कर रही थी तब मैं ट्रैवल कर रही थी, सो बहुत सारे प्रोडक्ट्स लेकर मैं नहीं गई थी अपने साथ में। तो मेरे पास ये वाइट आईलाइनर पेंसिल था, वाइट काजल है ये मेबलिन का, इसे मैंने एज अ आईलाइनर लगा लिया है। अदरवाइज़ मैं वाइट बेस यूज़ करती हूँ, जो मेरे पास क्रायोलन का वाइट बेस मौजूद है, मैं उसे अपनी आंखों पे एज अ प्राइमर अप्लाई कर लेती हूँ। इससे आपके आई शेडोज़ जो हैं काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होके आ जाते हैं, काफ़ी ब्राइट लगने लगते हैं। सो, मैंने वही तीन से चार शेड्स जो neon शेड्स थे उन्हें मैं वन बाय वन प्लेस कर रही हूँ। जो लाइटेस्ट शेड है उसे मैंने इनर कॉर्नर पे डाला है एंड जो डार्क शेड है उसे मैंने आउटर कॉर्नर पे डाला है। और उसके बाद एक ग्रीन पेंसिल यूज़ किया है, ये माई ग्लैम की पेंसिल है, इसे मैंने वाटर लाइन पे प्रेस किया है और ये जो ग्रीन शेड है इससे मैं उसे स्मज कर रही हूँ लोअर लैश लाइन को। सो बेसिकली मैंने सिर्फ और सिर्फ आईलाइनर बनाया है neon कलर से और ये जो येलो शेड आप देख रहे हैं ये हल्का सा मैट है, इसे मैं जो आईलिड पे जो जगह खाली रह गई है क्रीज लाइन एंड आईलाइनर के बाद वहाँ पे मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। सो, ये लुक पहले वाले लुक से थोड़ा ज़्यादा सिंपल है बट स्टिल आपको मिल जाता है कलरफुल आईलाइनर। सो अगर आप अपने आईलाइनर को ब्राइट करना चाहते हैं तो एक वाइट बेस लगा लीजिए और उसके ऊपर आप आई शेडो स्टिक कीजिए। ये हैक मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ वायरल हैक को टेस्ट करते हुए, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं नीचे लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। And this is the final look.
I personally don't like the false lashes. मुझे ऐसा लगता है कि फॉल्स लैशेस जो हैं वो इतनी ज़रूरत नहीं है जितना हम ट्यूटोरियल्स में दिखाते हैं, बट कुछ लुक्स में फॉल्स लैशेस अच्छे भी लगते हैं। आई मतलब मैं कम्प्लीटली उसे नेगेटिव में नहीं लेती हूँ, काफ़ी अच्छा लगता है false lashes, but normally 90% मैं विदाउट फॉल्स लैशेस ही makeup करना पसंद करती हूँ। सो इसलिए मैं वही आप लोगों को सिखाती भी हूँ। एंड कभी-कभी मैं फॉल्स लैशेस ट्राई करती हूँ, बट ट्यूटोरियल्स में काफ़ी कम किया है, दो या तीन बार ही किया है, आगे कर सकती हूँ, उसके बारे में मैं कुछ कमेंट नहीं करूँगी। So thank you so much guys, thank you so much for watching. अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सिंपल से neon आई मेकअप्स, दो different looks. Thank you so much.